साथियों, संतों की तपस्या कभी निश्फल नहीं होती, उनके संकल्प कभी सुन्य नहीं होते, इनी संकल्पों का परणाम है कि आज हमारा भारत सफलता के नित्य नए आयाम स्थापित कर रहा है। मैंने लाल के लिए से कहा था, और आपको याद होगा, मैंने लाल के लिए से कहा था, कि ये समय गुलामी की मानसिक्ता से मुक्त होकर अपनी विरासत पर गर्व करने का समय है। और इसलिए सुरूरात में भी मैंने कहा आज देश, विकास और विरासत दोनों को साथ लेकर चल रहा है। आज एक और भारत डिजिटल टक्नोलोजियों में नएक रिकॉर्ड बना रहा है, तो साथ ही सद्योबाद काश्री में विश्वनाद धाम का दिब्यस वरूपी देश के सामने प्रकट हुआ है। आज हम वर्ड क्लाश इंफ्रास्रेक्टर मना रहे हैं, तो साथ ही केदार नार्त और महा काल महा लोग जैसे तिर्थों की भवेता के साक्षी भी बन रहे हैं। सद्योबाद आयोद्या में भवे राम मंदीर का सपना हमारा सपना पुरा होने जा रहा है। हम आजाजी के 75 साल बाद भी अपनी नौ सेना के जन्डे पर गुलामी के प्रतिक चिन को ढो रहे थे। हम राजदानी दिल्ली में भारतिय संसत के बगल में अंग्रेजी परमपराओं पर चल रहे थे। हमने पूरे आत्मविश्वास के साथ इन्हें बदलने का काम किया है। हमने अपनी धरोहरों को भारतिये विचारों को वो स्थान दिया है जो उन्हें मिलना चाहिए था। इसलिए अब भारत की नौ सेना के जंडे पर छत्रपदी सिवारी महराज के समय का निशान दिखाई दे रहा है। अब गुलामी के दौर का राजपत कर्तब्य पत्कर बनकर कर्तब्य भाव की प्रेना दे रहा है। आदेश की जन्यजातिय परंपरा का सम्मान करने के लिए देश भर में जन्यजातिय स्वतंतरता सेनानी मिज्यम बनाए जा रहे हैं। हमारी जो पवित्र प्राचिन मुर्तियां चोरी करके देश के बाहर बेज़ दी गई थी वो भी अब वापत हमारे मंदिरों में आ रही है। जिस विक्षित और अध्यात्मिक बनत का विचार हमारे मनिश्यों ने हमें दिया है। आज हम उसे सार्तक होता हुआ देख रहे हैं। मुझे भी स्वास हैं हमारे शंतों, रुशियों, मुनियों और कि अध्यात्मिक साधना भारत के सर्वांगिन विकास को ऐसे ही उज़्यार देती रहेगी। हम एक नए भारत का निर्मान करेंगे और विश्व कल्यान के अपने भावना को सभल बनाएंगे।